हेलो दोस्तों, Sk Machine में आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे pico machine शटल के बारे में। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से शटल पूरा घूम गया है। ये देखिए किस तरह से घूम रहा है। देखिए ये मशीन नहीं घूमता है मगर ये शटल घूम गया है, घूम रहा है। देखिए इसके सारे नीचे के सारे नट क्लोज हो गए सो है और इसका स्टॉपर नहीं है। इस तरह से हो घूम रहा है। इस तरह से घूमने पर मशीन में क्या होता है बोले तो आ, मशीन में आ, शटल के ऊपर आके सुई टूटती है और टीप पकड़ती नहीं है और मशीन चलती ही नहीं है, समझिए। इस तरह से ये शटल घूमने पर। तो इसको कैसे सेट करना है इस वीडियो में हम टोटली बताएंगे। चलिए दोस्तों देखते रहिए। शटल को टाइट करने से पहले हमको मशीन के अंदर जो घड़ी होती है, देखिए दोस्तों, इस घड़ी के अंदर तीन नंबर फिट कर लेना चाहिए। तीन नंबर फिट करके और ये जो निडल बार राड है, देखिए इस निडल बार राड कितना ऊपर है कितना नीचे है ये देख लेना चाहिए। इसको देखने के लिए हम इस शटल के अंदर देखना चाहिए सुई का राड कितना नीचे है कितना ऊपर है। जानने के लिए हमारे को शटल के अंदर जो इसके अंदर एक घूमता है, देखिए इसको इस तरह से ऊपर रखना चाहिए। ऊपर रख के इसके अंदर सुई को लेके आना चाहिए। ये देखिए इस तरह से घुमाना चाहिए, सुई नीचे आएगा। ये देखिए आपको ये सुई का होल दिख रहा है, देखिए सुई का नोक दिख रहा है और उसके ऊपर ज़र्रा ऊपर होल दिख रहा है। इस तरह से आधा होल दिखना चाहिए, राइट साइड में हो या लेफ्ट साइड में। ये देखिए अभी तीन नंबर रखने पर क्या बोले तो जिगजैग आता है, सुई उधर भी आती है इधर भी आती है, आधी सुई दिख रही है, देखिए आधा होल दिख रहा है। और लेफ्ट साइड में भी दिखना चाहिए और राइट साइड में भी दिखना चाहिए, तभी हमको ये निडल बार जो नीचे ऊपर कितना होना चाहिए इतना होना चाहिए, इससे ज़्यादा भी नीचे नहीं होना चाहिए और ऊपर भी नहीं होना चाहिए। इस तरह से इसको रख लेना चाहिए। अगर से हमारे को इसको नीचे ऊपर करने का है तो यहाँ पे एक नट होता है, निडल बार का नट होता है, इसको लूज करके आप इस राड को नीचे ऊपर भी कर सकते हैं। हम shuttelsetting बता रहे हैं। चलिए दोस्तों shuttelsetting कैसे करना है इसके बारे में हम जानकारी देंगे। इसको इस तरह से नीचे लेना चाहिए और शटल का नोक देख लेना चाहिए। शटल का नोक देखकर ये देखिए अब सुई को लेफ़्ट साइड से ये राइट साइड में आ गया, देखिए सुई, और हमारे को लेफ़्ट साइड से लेना चाहिए। ये देखिए ये नीचे आ गया, देखिए सुई ऊपर जाते वक्त ये सुई के होल के ऊपर शटल का नोक रखना चाहिए इस तरह से। आपको दिख रहा है सुई के होल के ऊपर शटल का नोक आ गया है। अब इसके नट को टाइट कर लेना चाहिए, शटल के नट को हम सुई ऊपर जाते वक्त ही करना चाहिए, नीचे आते वक्त नहीं करना चाहिए। चलिए दोस्तों ये देखिए दोस्तों, अभी इस, इसके नट को हमने टाइट कर लिया है। इसके तीन नट होते हैं, नीचे साइड में आपको, आप शटल सेटिंग करते वक्त आपको पता चल जाएगा। मगर अब ये देखिए, ये शट सुई ऊपर जा रही है और शटल का नोक सुई के ऊपर से आगे जा रहा है। देखिए इस तरह से इस शटल को सेट कर लेना चाहिए। ये बराबर होने पर आप सारे नटों को टाइट कर लेना चाहिए। उसके बाद अभी ये सारे नटों को टाइट कर लिया है समझ लिए, और उसके बाद सुई को ऊपर ले लेना चाहिए। इस तरह से ऊपर लेकर इस तरह से पकड़ के राइट साइड में भी देख लेना चाहिए एक बार। ये देखिए, ये राइट साइड में आ रहा है। देखिए ये सुई के होल के ऊपर ज़्यादा से जाएगा, ये राइट लेफ़्ट साइड में थोड़ा दिखेगा और राइट साइड में आपको ज़्यादा दिखेगा। इस तरह से आप सेट कर सकते हैं और दोनों तरफ फिरा के देखना चाहिए। अब नट टाइट करने पर कोई प्रॉब्लम नहीं होता, इसको पकड़ लेना चाहिए, नहीं तो सुई टूटेगा। इस तरह से आप नीचे ऊपर करके देख सकते हैं। अब ये बराबर है। उसके बाद इसको इस तरह से इसको ऊपर लगाना चाहिए, सुई को ऊपर करके इसके अंदर स्टॉपर को लगाकर यहाँ पे नट को टाइट कर लेना चाहिए। ये देखिए, इसको कहते हैं स्टॉपर। इसको इस तरह से इसके अंदर फंसाना चाहिए और यहाँ पे इसका नट लगाने का होता है। इस तरह से इस जगह में नट को फिट कर लेना चाहिए। अब आपकी मशीन आराम से घूमेगा, इस तरह से मूवमेंट होता है। ये देखिए दोस्तों, इस नट को हमने टाइट कर लिया है, स्टॉपर को यहाँ पे फंसा दिया है। अब ये वाला टाइट हो गया है। अब हम कितना भी घुमाइए कुछ नहीं होगा इसको। ये देखिए, अब ये घूमता है मगर नहीं निकलता है। शटल सेटिंग बराबर हो गया है तो सुई नहीं लगेगा। अगर से शटल सेटिंग गलत हो गया है तो इस शटल के ऊपर सुई लग के टूट जाएगा। इस तरह से आप सेटिंग कर सकते हैं शटल का। चलिए दोस्तों, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों।